नमस्कार, मैं श्वेता और आप देख रहे हैं News4Nation. Bihar में nda की सरकार बन गई है, मुख्यमंत्री नीतीश कुमार सीएम बन चुके हैं। एक तरफ जहां बीते दिन कल मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के साथ आठ मंत्रियों ने शपथ ली, उसमें vijay kumar sinha, samrat choudhary, Sumit Singh, Shravan Kumar, प्रेम कुमार तमाम जो मंत्री हैं वो शपथ लिए थे। वहीं आपको बता दें कि आज nda गठबंधन की यानी कि नई सरकार की पहली Cabinet बैठक होने वाली है। ये मंत्रिमंडल विस्तार जो है इस पर भी आज चर्चाएं हो सकती हैं। खबरें कुछ ऐसी ही निकलकर सामने आ रही हैं। nda सरकार की आज पहली Cabinet बैठक है। जानकारी है कि मंत्रिमंडल का ही आज भी विस्तार किया जा सकता है। बैठक में cm nitish kumar की अध्यक्षता में सुबह साढ़े ग्यारह बजे से शुरू होगी। इसमें deputy CM samrat choudhary, vijay kumar sinha समेत मंत्रिमंडल के सदस्य शामिल होंगे। Cabinet की बैठक में bihar विधानमंडल का सत्र बुलाए जाने के प्रस्ताव पर मुहर लगेगी। नीतीश कुमार ने रविवार शाम नौवीं बार मुख्यमंत्री पद की शपथ ली थी। राज्यपाल राजेंद्र विश्वनाथ अर्लेकर ने उन्हें पद और गोपनीयता की शपथ दिलाई थी। भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष samrat choudhary और महागठबंधन सरकार में नेता प्रतिपक्ष रहे vijay kumar sinha को डिप्टी सीएम बनाया गया। राजभवन में Cabinet में शामिल होने वाले छह और विधायकों ने भी मंत्री पद की शपथ ली। मंत्रियों में मुख्यमंत्री समेत दो कुर्मी, दो भूमिहार और एक एक राजपूत, दलित, कहार, कोहरी और यादव शामिल थे। शपथ समारोह के बाद सीएम नीतीश ने कहा कि हम nda में वापस आ गए हैं और अब हम कहीं जाएंगे नहीं, इस जाने का कोई सवाल नहीं उठता है। साथ ही उन्होंने पीएम नरेंद्र मोदी की बधाई का भी आभार प्रकट किया। इधर पूर्व डिप्टी CM tejashwi yadav ने दावा किया है कि 2024 में जदयू टूट जाएगी। उन्होंने कहा है कि अभी तो खेल शुरू हुआ है, मैं जो कहता हूं वो करता हूं, मैं राजधर्म का पालन किया है। एक तरफ जहां आपको बता दें कि bihar में महागठबंधन की सरकार खत्म हो गई है और nda की नई सरकार बन गई है और अब इस सरकार में एक तरफ जहां पहली Cabinet मीटिंग होने वाली है और इस Cabinet मीटिंग में मंत्रिमंडल विस्तार पर भी चर्चाएं हो सकती है। साढ़े ग्यारह बजे मुख्यमंत्री नीतीश कुमार इस Cabinet की मीटिंग में शामिल होने वाले हैं और देखना होगा कि इस Cabinet मीटिंग में क्या बड़े फैसले जो हैं वो नई सरकार यानी कि nda सरकार की तरफ से ली जाती है। फिलहाल के लिए इस खबर में इतना ही। तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहें News4Nation. धन्यवाद।